नमस्कार, आप देख रहे हैं PropertyPlus Diwali स्पेशल। हर साल दिवाली आती है, कुछ सपने लेकर आती है, कुछ उम्मीदें लेकर आती है। ये वो मौका होता है जब बाजार को ग्राहकों का इंतजार होता है और ग्राहकों को बाजार का इंतजार होता है, क्योंकि इस वक्त काफ़ी ऑफर्स होते हैं, अच्छी डील्स मिल जाती हैं। जाहिर तौर पर real estate सेक्टर में भी इस वक्त बड़ी हर्षोल्लास देखने को मिलता है, बहुत अच्छी सेल देखने को मिलती है, लोग गृह प्रवेश करते हैं, यानी हर तरफ शुभ ही शुभ देखने को मिलता है। तो आज हमारा स्पेशल शो PropertyPlus में हम बात करने वाले हैं कि इस Diwali real estate मार्केट किस तरह से रिएक्ट कर रहा है, real estate में किस तरह के मौके बन रहे हैं निवेश के लिहाज से, हर तरह से real estate को खंगालने की कोशिश करेंगे। हमारे साथ कुछ खास मेहमान भी हैं, उनसे बात करेंगे। हमारे साथ हैं श्रवण गुप्ता, को फाउंडर योर्स, हमारे साथ हैं अरविंद नंदन जी, एमडी हैं सेविल्स इंडिया के, और हमारे साथ हैं अखिल सराफ, फाउंडर रिलॉय। तो बहुत स्वागत करेंगे सर आपका। सबसे पहले तो आप सबको दिवाली की बहुत सारी शुभकामनाएं। सबसे पहले अरविंद सर आपके पास आएंगे। जाहिर तौर पर हम लोग हर दिवाली बात करते हैं, real estate की बात करते हैं और हर बार real estate बेहतर होता जा रहा है। पिछले कुछ साल थोड़े ख़राब गए हैं, लेकिन उन ख़राब सालों के बाद real estate ने जो जंप मारी है, जो स्पीड दिखाई है, वो शायद पिछले दस सालों में नहीं दिखाई है। तो इस बार दिवाली में सबसे पहले तो मैं आपसे जानना चाहूँगा कि रेजिडेंशियल मार्केट और कमर्शियल मार्केट दोनों किस तरह से परफॉर्म करता हुआ दिख रहा है।
जी, सबसे पहले आपको और सभी दर्शकों को दिवाली की शुभकामनाएं। देखिए, आपने सही कहा, आपने इंट्रोडक्शन सही दे दिया है। ऐसा लगता है जैसे आठ दस साल की भरपाई करने निकला है मार्केट इस समय। जो दबा दबा सा माहौल था, फिर कोरोना ने दो साल करीब करीब पूरी तरह मार्केट को ध्वस्त कर दिया। लेकिन जब से हम उस स्थिति से बाहर आए हैं, तो अगर मैं कुछ बेसिक आंकड़ों से बात करूं तो सिर्फ और सिर्फ रेजिडेंशियल में इस समय कम से कम सात या आठ साल का पीक चल रहा है। चाहे आप सेल्स के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें या लॉन्चेस के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें, सालाना मैं समझता हूँ हम हर क्वार्टर में करीब करीब पच्चीस से तीस हज़ार यूनिट की सेल देख रहे हैं सिर्फ इस एक बड़े शहर में, और बाकी दूसरे शहरों में भी चल रहा है। तो ये बहुत बड़ा एक तरह से मार्केट का गेन हुआ है। कमर्शियल में भी, कमर्शियल में बड़ी अजीब सी स्थिति बनी। दो हज़ार उन्नीस में पीक आया था, दो हज़ार बीस और इक्कीस में मार्केट काफ़ी डाउन हुआ, लेकिन उसके बाद से जो मार्केट में उठान आना शुरू हुआ था वो अचानक थम सा गया फर्स्ट हाफ में इस साल। लेकिन अब जो हम देख रहे हैं, हमारा डेटा अब तैयार हो चुका है, क्वार्टर थ्री इस साल जो है, जो सितंबर में ख़त्म हुआ है, अचानक उसमें काफ़ी उठान दिखी है और अब ये उम्मीद जाग चुकी है कि 2023 जो का जो एंड होगा वो शायद पिछले साल के बराबर होगा या कमोबेश उससे ऊपर भी निकल सकता है। तो ये मैं समझता हूँ पिछले पाँच छः महीने में रेजिडेंशियल में भी कमर्शियल में भी एक समरी तौर पर दोनों में बहुत पॉजिटिविटी दिखाई पड़ी है। आगे हम और विस्तार से बात करेंगे मेरे ख्याल से।
बिल्कुल सर, जैसा हमने भी देखा कि 10-10 साल के रिकॉर्ड टूट रहे हैं, बात अगर मुंबई की हो, हैदराबाद की हो, जो रजिस्ट्रेशन के आंकड़े हैं वो कुछ अलग ही कहानी दिखा रहे हैं। टॉप सेवन सिटीज़ में बहुत ही शानदार डेटा निकल कर आ रहा है। श्रवण गुप्ता साहब आपके पास आएंगे, आप योर्स से जुड़े हुए हैं, को फाउंडर हैं आप उसके। फ्रैक्शनल ओनरशिप का जो मार्केट है वो पिछले चार पाँच सालों में ही हमने बढ़ता हुआ देखा है। बिल्कुल एक नया तरह का प्रोडक्ट है और लोग धीरे धीरे अब इसमें investment करने की सोच रहे हैं। तो रेजिडेंशियल में तो लोग रहने के लिए लेते हैं, लेकिन कुछ लोग जब investment के लिए लेते हैं तो वो सबसे बेस्ट ऑप्शन ढूंढते हैं। जाहिर तौर पर जो आपका फ्रैक्शनल ओनरशिप है उसके रिटर्न ने लोगों का ध्यान उस तरफ खींचा है। आपके हिसाब से पिछली दिवाली से इस दिवाली तक फ्रैक्शनल ओनरशिप में किस तरह की ग्रोथ देखने को मिली है और अभी कैसा रुझान दिख रहा है?
Thank you Deepak ji आपके प्रोग्राम पर बुलाने के लिए। जी, फ्रैक्शनल ओनरशिप के बारे में बताने से पहले थोड़ा हॉलिडे होम के बारे में भी आ, बताता हूँ। अभी इंडिया में आठ लाख के अधिक एच एन आई फैमिलीज़ है और हमारे रिसर्च के मुताबिक इन फैमिलीज़ में पंद्रह से बीस percent families next two to three years में एक हॉलिडे होम खरीदना चाहते हैं। वो बना डेढ़ लाख हॉलिडे होम्स का डिमांड दो तीन साल में। अभी वो डिमांड देखिए और डेस्टिनेशंस देखिए, गोवा हो या अलीबाग हो, लोनावाला, इतना घर नहीं है, तो डिमांड बढ़ेगा ही बढ़ेगा next two to three years में। अभी फ्रैक्शनल में एडवांटेज ये है कि एक एक करोड़ का या दो करोड़ का समझिए कि किसी का investment बजट है। अभी गोवा में अपार्टमेंट भी मिलना मुश्किल है। फ्रैक्शनल ओनरशिप की तरफ से देखिए तो एक करोड़ इन्वेस्ट करके आठ करोड़ या दस करोड़ का विला में शेयर होल्डर बन सकते हैं, तो यही एडवांटेज है।
हम्म।
तो हमने पिछले एक साल में ये देखा है कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग ये एक्सेप्ट करने लगे हैं कि फ्रैक्शनल ओनरशिप investment का बहुत स्मार्ट तरीका है।
बिल्कुल स्मार्ट तरीका है। और बड़ी अच्छी बात जो फ्रैक्शनल ओनरशिप में होती है वो ये होती है कि आप जब real estate में इन्वेस्ट करने की सोचते हैं तो आपके जहन में आता है कि एक बड़ा पैसा लगेगा, एक बड़ा कैपिटल लगेगा, लेकिन फ्रैक्शनल ओनरशिप में इस तस्वीर को पूरी तरह से बदल कर रख दिया है। जैसा कि अभी श्रवण जी ने बताया कि आठ करोड़ की प्रॉपर्टी आप एक करोड़ डाल के खरीद सकते हैं, उसमें भी तमाम तरह के बेनिफिट्स मिलते हैं, यानी एक अच्छा ऑप्शन बन के आया है फ्रैक्शनल ओनरशिप। हालांकि अभी उसमें रेगुलेटरी फ्रेमवर्क चल रहा है, जब पूरी तरह से रेगुलाइज हो जाएगा, सेबी इस पर नियम और कायदे लेकर आ जाएगी, तो ये मार्केट कहीं और जाता हुआ दिखेगा। अखिल जी आपके पास आएंगे, आप कंज्यूमर्स के साथ काफ़ी अच्छे तरह से कनेक्ट करते हैं, डेवलपर्स के साथ भी काफ़ी अच्छे तरह से कनेक्ट करते हैं। कैसा मूड दिख रहा है आपको इस बार दिवाली में या हम कहें फेस्टिव सीजन में कंज्यूमर्स की ओर से किस सेगमेंट में ज़्यादा आपको डिमांड दिख रही है?
हमें अभी डिमांड सबसे ज़्यादा थ्री बी एच के में दिख रही है, राइट? बिकॉज क्या हो रहा है, हम लोग का एवरेज प्रॉपर्टी प्राइस जो था नब्बे लाख रुपए से 1.4 करोड़ रुपीस हुआ है लास्ट ईयर और इस साल में। अब डिफरेंस हम लोग का ये है, बिकॉज हम लोग का क्या होता है कि बिल्डर के साथ ही हम लोग काम करते हैं और बिल्डर का जो भी प्रोजेक्ट होता है वही प्रॉपर्टी बेचते हैं टू देयर ओन कस्टमर्स। तो हम लोग देख रहे हैं कि बिल्डर भी ज़्यादा लार्जर कॉन्फ़िगरेशन करे और दोनों प्राइस भी इंक्रीज हुआ है, तो डबल इफेक्ट अब इसमें दिखना चालू हो गया।
हम्म।
तो people are moving to bigger houses and उसका अब हम लोग का इम्पैक्ट दिखना चालू हो गया है। अमेनिटीज़ के ऊपर बहुत बड़ा फोकस है, वो हमेशा से आई थिंक पिछले पाँच छः साल से, और अब और ज़्यादा लोग फोकस करें कि बेटर अमेनिटीज़ वाले बिल्डिंग में घुसे।
जाहिर तौर पर बेटर अमेनिटीज, जैसा कि अभी श्रवण जी ने भी बताया है कि लोग हॉलीडे होम्स की ओर बढ़ रहे हैं, तो जाहिर तौर पर अरविंद सर हमने देखा है कि कोविड के बाद कुछ इस तरह का मूड सेट बदला है कि लोग बड़ी प्रॉपर्टी भी देखते हैं, क्लीन प्रॉपर्टी भी देखते हैं। क्लीन से मेरा मतलब यह है कि जहाँ पर प्रदूषण ना हो ज़्यादा और थोड़ा सा एटमॉस्फेयर अच्छा हो, एमिनिटीज़ अच्छी हो, तो परसेप्शन बदला है घर को लेकर। सिर्फ वो स्क्वायर फीट नहीं नापते हैं, अब पूरी तरह से घर को, डेवलपर को, लोकेलिटी को, बहुत सारी चीज़ें देखने लगे। इस बीच हमने देखा सर लग्जरी की सेल काफ़ी तेज़ी से आगे बढ़ी है, क्या आप बड़े कारण देख रहे हैं आप?
बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये, और अच्छा हुआ इन्होंने इस पर ऑलरेडी शुरुआत की बात की। जो एक बहुत बड़ा बदलाव आया है घर खरीदने की पैटर्न में, <coughs> सॉरी, वो ये है कि पहले 50 लाख तक के घर जो हैं वो सबसे बड़ा सेगमेंट होता था सेल्स का, और उसके बाद क्रमशः कम होता जाता था।
हम्म।
अब हम ये देख रहे हैं कि 50 लाख से 1 करोड़ और फिर 1 करोड़ से ऊपर ये जो सेगमेंट है ये बहुत बड़ी हो गई है।
हम्म।
इसके दो तीन कारण हैं। एक तो ये है कि आ, सबसे पहला कारण जो सबसे नीचे की सेगमेंट है, अफोर्डेबल सेगमेंट है या इकोनॉमी सेगमेंट है, वो बहुत ज़्यादा ईएमआई डिपेंडेंट सेगमेंट होती है। तो फाइनेंशियली सबसे पहले इस बात को समझना ज़रूरी है। जब इंटरेस्ट रेट में बदलाव आता है, जब प्राइसेस में बदलाव आता है, तो सबसे ज़्यादा इफेक्ट उनके ऊपर पड़ता है शॉर्ट टर्म, मीडियम टर्म तक के लिए। लॉन्ग टर्म में फिर वो बात बदल सकती है। दूसरा कारण ये भी है कि जैसे जैसे हमारी मिडिल क्लास की एक्सपेंशन हो रही है, और अब तो डेटा अवेलेबल है, हमारी मिडिल क्लास बहुत तेज़ी से एक्सपैंड हो रही है, एस्पिरेशनली बहुत बड़ी हो रही है, उसकी इच्छाएं, उसके अरमान बड़े होते जा रहे हैं। और साथ ही इस कोविड के पीरियड से बाहर आने के बाद से लोगों के अंदर ये काफ़ी हद तक ये बात बैठ गई है कि जहाँ वो रह रहे हैं या जहाँ उनका घर है वहीं उनका शायद ऑफिस भी होगा या पार्शियल ऑफिस होगा या बहुत कुछ वो घर से भी करेंगे। तो घर सिर्फ अब एक सोने और खाना खाने का ठिकाना नहीं रह गया। घर वो जगह है जहाँ आप रहते भी हैं, काम भी करते हैं, परिवार भी पालते हैं, बहुत सारी एक्टिविटीज़ करते हैं। तो इसलिए बड़े घर की रिक्वायरमेंट और डिमांड अब काफ़ी क्लियरली बढ़ती दिखाई दे रही है। एक बहुत छोटे से आंकड़े से मैं इसको बताना चाहूँगा।
पहले अगर 45-50 परसेंट तक की सेल जो होती थी वो 50 लाख से नीचे होती थी, वो अब घट के बमुश्किल 30 परसेंट रह गई है। बाकी 35 परसेंट और दूसरा और 30-35 परसेंट ऊपर की सेगमेंट्स में हो रही है और ये बहुत बड़ा बदलाव बहुत क्लियरली देखने को मिला है हमें इन दिनों।
बिल्कुल, काफ़ी बड़ा बदलाव है। श्रवण जी, आपसे समझेंगे कि फ्रैक्शनल ओनरशिप अभी एक तरह से उभर रहा है, लेकिन उससे पहले हम देखें तो रीट्स और इनविट्स जैसे वर्टिकल्स पहले से ही हैं, पहले ही वो सारे प्रोडक्ट हैं जिसमें आप इन्वेस्ट कर सकते हैं। तो फ्रैक्शनल ओनरशिप रीट और इनविट में अपने आप को कैसे कॉम्पिटिट कर रहा है? अभी जो इन्वेस्टर्स हैं उनका फोकस बहुत ज़्यादा फ्रैक्शनल ओनरशिप की तरफ नहीं दिख रहा है। कुछ भ्रांतियां भी हैं कि पाँच पाँच छः लोग एक प्रॉपर्टी में लेंगे तो कहीं विवाद ना हो जाए, कहीं ऐसी बहुत सारी चीज़ें हैं। लेकिन रीट और इनविट जो सेबी के दायरे में भी आता है, जिस पे सारे नियम कायदे बने हुए हैं, तो को, तो आपको क्या लगता है कि रीट और इनविट के आगे फ्रैक्शनल ओनरशिप में लोगों का रुझान ज़्यादा तेज़ी से बढ़ेगा या फिर उधर उधर ही रहेगा?
नहीं नहीं, ज़रूर बढ़ेगा, क्योंकि fractional ownership specially holiday homes में क्या है, इसमें एक तरफ निवेश है, investment, दूसरी तरफ लाइफस्टाइल है। जैसे आपने बोला कोविड के बाद लोगों को फैमिली के साथ एंजॉय करना ज़्यादा पसंद करते हैं। हॉलीडेज़ पे गए तो फैमिलीज़ के साथ जाते हैं या दोस्तों के साथ जाते हैं, तो विला में रहना वो एक हैबिट हो गया है अभी। इसीलिए आ, हम देख रहे हैं कि ये हॉलीडे होम्स का डिमांड बढ़ता जा रहा है और फ्रैक्शनल ओनरशिप के कॉन्सेप्ट से इन्वेस्ट करना ज़्यादा इम्पोर्टेंट हो जाएगा।
रिटर्न कितना मिला है पिछले अगर एक साल में हम देखें दिवाली से इस दिवाली के बीच में, तो कितना एप्रिसिएशन हुआ है?
हम्म हम्म। सी, असेट का अप्रिसिएशन अभी गोवा या अलीबाग लिए तो 8 से 10 परसेंट तक असेट अप्रिसिएशन हुआ, और विला रेंटल के मुताबिक देखिए तो उधर 6 से 8 परसेंट तक रिटर्न मिल रहा है। सो ऑन द होल अब देखें तो 12 टू 14 परसेंट रिटर्न मिलेगा हॉलीडे होम्स से।
10 से 12 परसेंट रिटर्न, मतलब आप ये कह सकते हैं कि एफडी से तो बहुत ही अच्छा है, लेकिन फ्लेक्सिबल है ये, और भी बढ़ सकता है या और कम हो सकता है?
हाँ, बढ़ सकता है या कम हो सकता है वो तो है, पर असेट अप्रिसिएशन तो नेक्स्ट 10 साल के तो बढ़ेगा ही बढ़ेगा, क्योंकि जैसे मैंने बोला इतना घर नहीं है अभी, तो बड़े बड़े डेवलपर्स भी आ रहे हैं गोवा और लोनावला और अलीबाग को नए घर बना बनाने के लिए, तो डिमांड रहेगा।
हम्म, बिल्कुल। अखिल जी, आपसे समझेंगे कि अगर हम सिटी वाइज देखें तो मुंबई में जैसा अभी मैंने पहले भी जिक्र किया कि 10-10, 12-12 साल के रिकॉर्ड टूट रहे हैं, हैदराबाद में कुछ वैसी ही स्थिति है, इवन बेंगलुरु में भी कुछ वैसी ही स्थिति है। तो जो आपके बायर्स हैं उनका फोकस किन शहरों में ज़्यादा है अगर वो investment के लिए देख रहे हैं तो?
आई थिंक investment के तौर पे अगर देखें तो दिल्ली में बहुत बड़ा फोकस अभी दिख रहा है हमें, दिख रहा है हमें। uh, दिल्ली में आपका uh, पिछला साल बहुत भयंकर अपसर्ज भी अगर आप देखोगे, और बॉम्बे के बीच में बराबर भी पहुंच गए थे। ये लास्ट मंथ वापस बॉम्बे वापस अग्रेसिवली आगे आ गए। बॉम्बे आई थिंक छप्पन परसेंट है कंट्री का आज के दिन। Um, तो बॉम्बे ऑब्वियसली सबसे बड़ा मार्केट है, पर बैंगलोर में भी आप काफ़ी ट्रैक्शन देख रहे हो, tier two tier three cities में भी अब काफ़ी ट्रैक्शन दिखना चालू हो गया है। Even markets like Calcutta, right, आपको अब ट्रैक्शन काफ़ी दिखना चालू हो गया है, राइट, काफ़ी अब सर्ज आ गए आ गया है चारों तरफ।
ठीक है, अरविंद सर, आपसे समझना चाहेंगे कि फ्रैक्शनल ओनरशिप, रीट और इनविट की हमने बात की, एक बिल्कुल लेमैन टाइप का अगर इन्वेस्टर है जो real estate को investment की तरह से देखना चाह रहा है, तो इस दिवाली आप उसको क्या सजेस्ट करेंगे, कहाँ इन्वेस्ट करना सबसे सेफेस्ट होगा, सबसे अच्छा एप्रिसिएशन जहाँ पर मिले?
देखिए, ये तो मेरा ख्याल है एज ओल्ड सवाल है, हमेशा से रहा है, हमेशा रहेगा भी। और इसमें दो तीन बातें जो हैं वो भी बहुत कांस्टेंट रहती हैं। investment हमेशा वहाँ अच्छा होता है। investment मतलब जो आप रिटर्न्स के लिए कर रहे हैं, सिर्फ रहने के लिए कर रहे हो तो अलग, अलग बात है। अगर आप रिटर्न्स के लिए कर रहे हैं तो जहाँ रिटर्न्स की फ्यूचर की ग्रोथ पॉसिबिलिटी हो, कम से कम एक या दो साइकिल तो ज़रूर हो। real estate में एक दो साइकिल का मतलब होता है दस से पंद्रह साल। तो इतने साल तक जहाँ पर आपको फ्यूचर ग्रोथ की पॉसिबिलिटी दिखे वो अच्छा होता है करना। अब इसमें जियोग्राफिकली वो मार्केट अच्छे हैं जहाँ पर कि सबसे ज़्यादा इकोनॉमिक डेवलपमेंट हो रही है। तो हमारे जो बड़े शहर हैं उनमें इकोनॉमिक डेवलपमेंट तो है ही, तो आप कह सकते हैं कि इनमें स्कोप अच्छा है। लेकिन ये भी ध्यान रखिए कि इनकी अपनी सीमाएँ भी होती जा रही हैं। तो इनसे एक टियर जो नीचे मार्केट हैं, जो सेकेंड टियर, आप चाहें तो हैदराबाद ले लें, पूना ले लें, या ऐसे तमाम मार्केट हैं हमारे देश में, इन सब में आप कहीं भी इन्वेस्ट करें ज्योग्राफिकली, और अगर आपने ठीक उसके अंदर माइक्रो मार्केट ठीक चुना है, कई लेयर्स होती हैं, तो आपका investment ख़राब नहीं होगा। दूसरी बात यह है कि कुछ सेगमेंट्स जो ग्रो कर रहे हैं, जैसे हमने फ्रैक्शनल की बात की या ऐसे कुछ और भी हैं, आपने रीट्स की बात की, हालांकि दो अलग अलग हैं, इसमें फिजिकल एसेट है, उसमें वो डेरिवेटिव है, उसमें आप सिर्फ डीमैट की तरह होल्ड करते हैं उसे, लेकिन investment के तौर पर दोनों हमारे देश में, हमारे समाज में नए सेगमेंट्स हैं और दोनों में फ़िलहाल ग्रोथ की पॉसिबिलिटी बहुत ज़्यादा है। तो ये दोनों आप दोनों आप इवैल्यूएट कर सकते हैं। अब डिपेंड करता है कि आपके आपके पास बजट कितना है, आपका प्लानिंग होराइजन क्या है, इन सबको देखते हुए। लेकिन अगर आप सिर्फ डीमैट फॉर्म में इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो रीट्स में इन्वेस्ट करें। फ़िलहाल तो रीट्स में मेरा ख्याल है फ्यूचर लंबा है देश का, चौथा रीट भी आ चुका है और भी आएंगे शायद।
हम्म,
रेजिडेंशियल रीट नहीं हो सकता, भविष्य में आए तो बहुत लंबा स्कोप है। फ्रैक्शनल नया सेगमेंट शुरू हुआ है, सेकंड होम्स नया सेगमेंट शुरू हुआ है, इसमें भी भविष्य की काफ़ी ग्रोथ की पॉसिबिलिटीज़ हैं। तो मिक्स एंड मैच करें तो आपको काफ़ी अपॉर्चुनिटीज़ मिलती हैं।
ठीक बात है। तो बिल्कुल ये जो चर्चा है वो बड़ी इंटरेस्टिंग हो सकती है। ये इस चर्चा में आप जितनी भी बात करें investment की, real estate के मार्केट की, बहुत कुछ है जानने को, बहुत कुछ है बात करने को। तो यहाँ पे एक वक्त है छोटा सा ब्रेक लेने का। ब्रेक के बाद हम फिर हाजिर होंगे और इस चर्चा को आगे बढ़ाते हैं।
Welcome back, आप देख रहे हैं PropertyPlus और आज PropertyPlus में हम बात कर रहे हैं diwali स्पेशल में real estate मार्केट की कि मौजूदा हालात कैसे हैं। पिछली diwali से इस diwali तक प्रॉपर्टी मार्केट ने कितना अप्रिसिएशन दिया है, कितना रिटर्न दिया है और इस diwali से अगली diwali तक real estate में क्या कुछ उम्मीदें दिख रही हैं, कहां पर निवेश के विकल्प दिख रहे हैं, ऐसी ही तमाम बातों पर चर्चा जारी है। हमारे साथ मेहमान जुड़े हुए हैं और उनसे चर्चा को आगे बढ़ाते हैं। बिल्कुल, एक अंतिम सवाल लेते हैं। श्रवण जी, आपसे समझना चाहेंगे, पिछली diwali से इस diwali तक आपने फ्रैक्शनल ओनरशिप का जो रिटर्न बताया, जो अप्रिसिएशन बताया, आज से अगली diwali में आप उसको कहाँ देखते हैं?
सेम अप्रिसिएशन होगा, uh, क्योंकि अभी लोगों को पता चल गया है कि एसेट का प्राइसेस बढ़ रहा है और तेज़ से बढ़ रहा है। अभी गोवा में दो एयरपोर्ट है, अ, अलीबाग का ब्रिज बन रहा है, रोरो आ गया है, तो सब जगह अप्रिसिएशन लास्ट ईयर से ज़्यादा ही ज़्यादा होगा, स्पेशली हॉलिडे डेस्टिनेशन।
कौन से मार्केट ज़्यादा उभरते हुए दिखेंगे?
जो हम देख रहे हैं, अ, सारे हॉलिडे डेस्टिनेशंस साउथ में लिए तो चिकमंगलूर, कूर्ग और वायनाड बहुत हॉट है। अ, वेस्ट में गोवा और अलीबाग स्ट्रांग है और स्ट्रांग रहेगा। नॉर्थ में कसौली, ऋषिकेश, देहरादून, ये सब मार्केट्स बहुत हॉट है हॉलिडे होम्स के लिए।
बिल्कुल, हॉलीडे होम्स के लिहाज से तो आपने बताया, लेकिन जो ए ग्रेड ऑफिसेज हैं उनमें भी फ्रैक्शनल ओनरशिप के ऑप्शंस दिखते हैं और मेरे ख्याल से जहां तक मैं समझ पा रहा हूं कि ए ग्रेड ऑफिसेज ज़्यादा अच्छा रिटर्न दे रहे हैं कंपेयर टू हॉलीडे होम्स।
हम्म। नहीं, वो स्टेडी रिटर्न है, पर हॉलिडे होम में क्या है कि अपसाइड ज़्यादा है। अभी आप क्रिसमस लीजिए या diwali लीजिए, रिटर्न्स का, अ, अपर साइड ज़्यादा है।
Okay, ठीक है। अखिल जी, आपका क्या एक्सपेक्टेशन है अगली diwali तक, इस diwali से real estate मार्केट को कहाँ देख रहे हैं?
मैं बहुत बुलिश हूँ real estate मार्केट में। मुझे लगता है कि जैसे गोल्ड में आपका लिक्विडिटी है, real estate में आपका यूटिलिटी है, और दोनों में सेफ्टी बराबर है, राइट? तो और हमारा डेढ़ सौ करोड़ के आबादी का देश में सिर्फ चार करोड़ टैक्स पेयर है। तो जो सर ने भी पहले बोला कि अभी मिडिल क्लास बहुत भयंकर ग्रोथ दिखा रहा है, आप देखोगे कि वही ग्रोथ हम लोग का डिमांड को फ्यूल करते रहेगा। सो, जो डिमांड अभी हम लोग पिछले तीन साल से देख रहे हैं, ये सिर्फ पेंटअप डिमांड नहीं है, ये एक सस्टेन्ड डिमांड है। क्योंकि अगर पाँच परसेंट ग्रो करे ना, और लोग घुसते घुसने लग जाते हैं, बिकॉज लोग को लगता है कि अब मिलेगा नहीं।
हम्म,
जो घर पसंद वाला घर था वो हाथ से चला गया और, और महंगा हो गया, तो दोनों तरफ से अब लोग और, और ज़्यादा ज़्यादा खरीद रहे हैं। तो अगला साल भी अच्छा होना चाहिए मेरे हिसाब
उसमें कहीं ना कहीं डेवलपर का फोमो स्ट्रेटेजी भी काम करता है, वो अलग बात है।
से। <laughs>
अरविंद सर, आपसे अंतिम सवाल मेरा यही होगा कि पिछली diwali से इस diwali हमने real estate की ग्रोथ को बहुत ही शानदार शानदार देखा। पिछला जो लास्ट क्वार्टर था 2022 का बहुत ही लाजवाब गया था, इस बार भी कुछ वैसी ही उम्मीद है। क्या कुछ एक्सपेक्टेशन है आपकी कि इस तिमाही में इतने घर बिकेंगे, या कोई डेटा आपने माइंड में रखा हो?
देखिए, प्रोजेक्शंस अभी तैयार तो नहीं हुई हैं, लेकिन जो हम पिछले कम से कम दो तीन क्वार्टर से, अब आप कह लीजिए पाँच छः क्वार्टर से जो ट्रेंड देख रहे हैं, उससे ये तो आप तय मान लें कि कम से कम अस्सी से पचासी हज़ार या उससे ज़्यादा यूनिट्स बड़े आराम से बिकेंगे। ये तो मिनिमम है, इससे कहीं ज़्यादा बिकेंगे ऐसा मेरा मानना है। देखिए, दो तीन फैक्टर और भी हैं हम देख सकते हैं, लेकिन सिर्फ एक दो का नाम मैं ले लूँ। अभी रिसेंटली आईएमएफ ने इंडिया की एफ वाई ट्वेंटी फोर की ग्रोथ प्रोजेक्शन को 400 बेसिस पॉइंट अप किया है, है ना, एक दो पॉइंट नहीं है, तो सीधा 6.3 का उनका ग्रोथ रेट का अजम्पशन है।
हम्म।
मेरा ख्याल है शायद इससे भी बेटर हो जाएगा, क्योंकि ये तो आज की तारीख में है जो आगे डेवलपमेंट आने वाला है।
हम्म।
इसका clear and clear ripple effect हमको real estate में मिलता है, हमने हर बार देखा है। तो न सिर्फ अस्सी अस्सी पचासी बल्कि लाख से ऊपर यूनिट भी बिक जाएं और आगे की दो तीन क्वार्टर में बिकें तो कोई बहुत हैरानी की बात नहीं है, ऐसा मेरा मानना है।
हम्म। बिल्कुल सर, कैट का भी अनुमान है, confederation of all India traders का, कि देश में साढ़े तीन लाख करोड़ रुपए की त्यौहार में बिक्री होगी। जाहिर तौर पर इसमें real estate शामिल नहीं होगा, लेकिन फिर भी जो मूड माहौल दिख रहा है पूरे देश में कोविड के बाद से, पिछली दिवाली काफ़ी शानदार रही, इस बार हम कम से कम कोविड के डर से पूरी तरह से बाहर आ चुके हैं। मार्केट अब आगे की तरफ देख रहा है, बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो पॉजिटिव मूड में दिख रही हैं। हम घरों की बिक्री देखें या फिर कमर्शियल में जो ग्रोथ है वो देखें, फ्रैक्शनल ओनरशिप की हम बात कर रहे हैं, रीट की हम बात कर रहे हैं, हर जगह एक अच्छा रिटर्न देखने को मिल रहा है, एक अच्छा अप्रिसिएशन देखने को मिल रहा है। जाहिर तौर पर real estate में बुलिश है, चाहे एक्सपर्ट हों, चाहे डेवलपर हों, चाहे और भी वर्टिकल्स हो, हर तरफ हमें एक पॉजिटिव मूड देखने को मिल रहा है। तो जाहिर तौर पर हमारी भी उम्मीद यही है कि इस दिवाली बहुत ही शानदार बिक्री होने वाली है, बहुत ही शानदार आपका भी जो निवेश है वो करने वाला है। तो आप भी एक अंतिम हर बार हम कहते हैं और हर बार आपको आगाह भी करते हैं कि आप कहीं भी निवेश करें, कहीं भी घर लें, किसी भी डेवलपर के साथ लें, लेकिन बहुत अच्छे से जांच पड़ताल करने के बाद ही निवेश में जाएं, अन्यथा आप ना जाएं तो बेटर है। लेकिन real estate में अगर आप जा रहे हैं तो बहुत ही सोच समझ के और बेहतरी से जाएं, तभी बेहतर होगा। तो इस शो में फिलहाल इतना ही, अगले शो में फिर करेंगे बात किसी और टॉपिक पर। PropertyPlus के दिवाली स्पेशल में फिलहाल इतना ही। अखिल जी, अरविंद सर और श्रवण जी, आपका बहुत स्वागत है और बहुत शुभकामनाएं आपको दिवाली की, और बहुत बहुत धन्यवाद आप यहाँ पर शामिल हुए। धन्यवाद सर। धन्यवाद।